Welcome back guys, time for exciting video. बहुत सारे फोन आपके सामने हैं और आज मैं आपको दिखाने वाला हूं जो आप बेस्ट गेमिंग फोन्स बाय कर सकते हैं from the price of 10,000 to up to 50,000। सभी कैटेगरीज में प्राइस में आपको मैं कुछ टॉप सेलेक्टेड फोन्स बताऊंगा। सारे के सारे फोन हमने ट्राई कर रखे हैं, पूरी दुकान आपके सामने लगी हुई है, लेकिन हम जस्ट आपको सेलेक्टेड फोन्स बता रहे हैं जो आप बाय कर सकते हैं। अब चूंकि ये गेमिंग फोन है तो हमारी क्राइटेरिया बहुत ही सिंपल है। मिनिमम जो बेंचमार्क है वो मीट करना चाहिए। नंबर वन, फोन में हाई परफॉर्मेंस होना चाहिए। ऐसा नहीं होना चाहिए कि फोन में you know like जैसे चॉप चॉप परफॉर्मेंस हो, no, should be high performance. Number two, display अच्छा होना चाहिए विद हाई टच सैम्पलिंग, यानी कि गेमिंग में फ्लूइडिटी ज़्यादा होनी चाहिए। एंड नंबर थ्री, फोन में कोई हीटिंग इशू नहीं होनी चाहिए और सीपीयू में थ्रॉटलिंग भी बहुत ही कम होनी चाहिए। नंबर फोर, फोन में फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट होना चाहिए, प्लस बैकअप भी बहुत ही अच्छा मिलना चाहिए। Last but not the least guys, phone में कुछ एडिशनल अगर प्रो फीचर मिल जाए जैसे कि bypass charging, faster UFS storage, ये तमाम तरह के एक्स्ट्रा चीजें जो एक गेमिंग एक्सपीरियंस को बहुत ही अच्छा बना देती हैं। वैसे फ़ोन के ऑप्शंस यहाँ पे कम हैं स्पेशली गेमिंग के लिए, लेकिन एक फ़ोन जो लेटेस्ट लॉन्च हुआ है जो आप डेफिनेटली ट्राई कर सकते हैं और वो है गाइस रियलमी का नार्जो 60X। ये फ़ोन दिखने में भी अच्छा है लेकिन गेमिंग की टर्म में इसकी परफॉर्मेंस काफ़ी अच्छी है। बेस वेरिएंट आपको ये 12000 के आसपास चार जी बी मिलता है। आप छः जी बी जाएंगे तो आपको हज़ार पंद्रह सौ और देना पड़ सकता है, लेकिन फोर जी बी में भी आप अच्छी गेमिंग कर सकते हैं। नेक्स्ट फोन जो आप ट्राई कर सकते हैं वो है guys Moto G fifty four. Seriously 15000 के रेंज में अगर आप एक अच्छी परफॉर्मेंस चाहते हैं ना तो combination of stock Android and जो सीपीयू उसमें दिया गया जी फिफ्टी फोर में वो बहुत ही अच्छा है। फ्लूइड परफॉर्मेंस है और गेमिंग इसमें बहुत ही लाजवाब कर सकते हैं सस्ते दाम में। सबसे पहला फोन जो आप ट्राई कर सकते हैं वो है Poco X five Pro. Even though guys ये फोन ड्यूरेबिलिटी में फेल हो चुका है, बट स्टिल सबसे लीस्ट प्राइस में बहुत ही अच्छा स्टेबल सीपीयू चाहते हैं तो स्नैपड्रैगन 778G मिलता है पोको एक्स फाइव प्रो में। Combination of AMOLED display, centre punch hole और फास्ट चार्जिंग सब कुछ इस फोन में मिलता है। तो कम प्राइस में आप बेहतरीन मजा गेमिंग उठा सकते हैं पोको एक्स फाइव प्रो से, लेकिन मदरबोर्ड की इश्यूज हो सकती हैं तो एडिशनल वारंटी लेना मत भूलिएगा। नेक्स्ट फोन जो आप ट्राई कर सकते हैं इस प्राइस में लाइक 20,000 के रेंज के अंदर में 17, 18, 19 में ये फोन मिलता रहता है और ये है लावा अग्नि 2। अब इस फोन में देखिए कमाल क्या है कि सीपीयू भी इसका बड़ा ही स्टेबल है, डिस्प्ले इसका बहुत ही ब्राइट कर्व्ड एमोलेड डिस्प्ले जो आपको एक बेटर परफॉर्मेंस दे सकता है। बैटरी चार्जिंग भी इसकी फास्ट है, बैकअप भी अच्छा है। ऑन टॉप ऑफ दैट ये फोन आपको कंप्लीट 1 ईयर की रिप्लेसमेंट वारंटी देता है। कोई भी फोन में इश्यूज आती है आपका फोन घर बैठे बैठे रिप्लेस हो जाता है। नथिंग इज स्पॉन्सर्ड, हमने ट्राई किया इसलिए आपको बता दिया, तो ये भी फोन आप ट्राई कर सकते हैं। Now deal of the day है OnePlus Nord CE2 ये फ़ोन आज की डेट में अमेजन पे आपको मिल रहा है ट्वेंटी थाउज़ेंड का eight G B RAM variant. Super surprising right, अगर आप नॉर्ड सी थ्री लाइट देखेंगे तो वो आपको बीस हज़ार मिल रहा है। सी टू बहुत ही कमाल का फ़ोन है इस प्राइस रेंज में, बिकॉज लुक इसका अच्छा है, डिस्प्ले एमोलेड है, सीपीयू बड़ा ही फास्ट है, लाइट वेट फ़ोन है और फास्ट चार्जिंग भी है। तो ओवरऑल बीस हज़ार में अगर आप एक वन प्लस का फ़ोन चाहते हैं, बेटर रीसेल है, ब्रांड वैल्यू, ये फ़ोन आपको बहुत ही अच्छी वैल्यू फॉर मनी ऑफर कर रहा है इन ट्वेंटी थाउजेंड। वैसे और भी बहुत से फ़ोन है पंद्रह से बीस में जो आप पूछ रहे होंगे रिकमेंड क्यों नहीं किया, जैसे कि जेड सेवन एस हो गया एंड रियलमी के नार्जो सिक्सटी। आई मीन आप इन टर्म्स ऑफ कह सकते हैं जो भी स्नैपड्रैगन सिक्स नाइन्टी फाइव की सी पी है जैसे कि मोटो जी एटी फोर, वो सारे के सारे मैं रिकमेंड नहीं कर रहा हूँ बिकॉज गेमिंग के लिए वो सी पी यू कतई नहीं बना है। तो मैंने आपको ये चीज़ें पहले ही बता दी हैं। रिमेंबर इस फोन को हमने चंद्रयान थ्री तक उड़ा दिया था और बहुत ही सॉलिड फोन था। और ये guys Infinix G T ten Pro, इस फोन ने देखिए कमाल क्या है, ये फोन डिजाइन भी किया गया गेमिंग की टर्म्स में, आपको गेमिंग एक्सेसरीज भी मिलती है, आपने फुल रिव्यू में देखा होगा। सीपीयू भी केपेबल है और डिस्प्ले भी बड़ा ही अच्छा है। लेकिन इसमें कमाल का फीचर ये है कि साथ में आपको यहाँ पे एक बाईपास चार्जिंग का फीचर मिलता है। ये बहुत रेयर है जो जनरली किसी फ़ोन में नहीं मिलता है। यू एफ एस थ्री पॉइंट वन भी है, नाइन्टी एफ एस तक की गेमिंग सपोर्ट करता है। कम प्राइस में अगर आप इन्फिनिक्स का ब्रांड ट्राई कर सकते हैं तो ये फ़ोन भी आपको बेहतरीन एक्सपीरियंस देता है for the gaming. Next phone guys जो बहुत ही कमाल का है फॉर दी गेमर्स वो है iQOO Z seven Pro, latest design trend में है। मेरे पास अभी है नहीं, मैंने कल ही अपना फ़ोन बनने के लिए सबमिट किया, लेकिन मैंने आपको सारे कंपैरिजन रिव्यूज पहले ही दिखा रखे हैं। Curve display with good CPU चाहिए, फास्ट चार्जिंग चाहिए, बेटर रीसेल वैल्यू चाहिए, आईक्यू जेड सेवन प्रो एक बहुत ही अच्छा ऑप्शन है। अगर आप थोड़ी सी मॉडरेट टाइप की गेमिंग करते हैं, सुपर लॉन्ग गेमिंग करते हैं, तब तो आपको मैं दूसरा फोन दिखाता हूँ, लेकिन कैजुअल गेमिंग के लिए वो फोन बहुत ही अच्छा है। लॉन्ग गेमिंग करते हैं तो आईक्यू का फोन है आईक्यू नियो सेवन। अब ये डिस्काउंट पे मिल रहा है आपको, ये फोन कंप्लीटली ट्वेंटी फोर ट्रिपल नाइन में मिल जाता है, कि अब बेस पच्चीस हज़ार तक लगाते हैं तो ये फ़ोन आपको बहुत ही serious value for money offer करता है। फ्लैट डिस्प्ले है, लुक बहुत अच्छा है और परफॉर्मेंसेस की बहुत ही दमदार है। बाकी आईक्यू आप जानते हैं बेटर डिज़ाइन किया जाता है गेमिंग सेंटर के लिए, फास्ट चार्जिंग मिलती है। कूल। नेक्स्ट फ़ोन जो कि सुपर एक्साइटिंग है इस प्राइस में, ये थोड़ा सा लास्ट ईयर का फ़ोन है लेकिन क्रेजी ऑफर करता है। अमेजन पे ये फ़ोन आज की डेट में भी चौबीस हज़ार का मिल रहा है। Realme G T Neo three Dimensity eighty one hundred max है, गजब का सीपीयू है और इसमें डेढ़ सौ वॉट की सुपर फास्ट चार्जिंग मिलती है। फ्लैट डिस्प्ले है, सैमसंग ई फाइव एमोलेड पैनल है, सभी चीज़ें इसमें बहुत ही ज़बरदस्त हैं। तो ये फ़ोन भी आप ट्राई कर सकते हैं अगर आपको एक अच्छी हार्ड कोर गेमिंग करनी है। And just to mention guys, one of the hottest phone जो है मोटो एज फोर्टी नियो, ये फ़ोन वैसे ठीक है लेकिन अभी हमने पिछले कई दिनों से उसमें सीरियस प्रॉब्लम्स देखी हैं, स्पेशली गेमिंग के लिए। यहाँ पे बहुत ज़्यादा ग्लिच हो रहे हैं, सामने एनिमीज आपके दिखाई नहीं पड़ रहे हैं, अचानक प्रकट हो जा रहे हैं, इसलिए मैंने इस फ़ोन को रिकमेंड नहीं किया है। अगर फ्यूचर में इसमें चीज़ें फिक्स हो जाती हैं तो मैं आपको मे बी विद शॉर्ट और may be on the social media आपको अपडेट कर दूंगा, लेकिन फिलहाल इस ग्लिच की वजह से मैं आपको ये फ़ोन रिकमेंड नहीं कर रहा हूँ। ऑल्सो गाइस, आप में से बहुत से लोग ये सोच रहे होंगे कि 20 से 25 में दो फ़ोन आपने क्यों स्किप कर दिए। मैं इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि आप लोग बाद में ये चीज़ें मुझसे कमेंट से पूछते रहते हैं। जैसे कि Realme 11 Pro, इसका सीपीयू थोड़ा सा आउटडेट ज़्यादा हो गया, बेटर ऑप्शंस ऑलरेडी अवेलेबल तो मैंने आपको दिखा दिया। And OnePlus Nord CE 3 भी, लेकिन इसमें क्या है ना कि सीपीयू थ्रॉटलिंग बहुत ज़्यादा है, दैट्स वाई मैंने आपको ये फ़ोन रिकमेंड नहीं किया, बिकॉज गेमिंग में यहाँ पे सीरियस लैग फील होने लगते हैं। डे टू डे परफॉर्मेंस तो ठीक है, लेकिन गेमिंग के लिए फ़ोन रिकमेंडेड नहीं है, दैट्स द रीजन हमने इसको स्किप किया है। फ़ोन तो बहुत सारे हैं, स्पेशली सैमसंग का भी फ़ोन है, अदर फ़ोन्स भी हैं, लेकिन दो ही फ़ोन मैं आपको रिकमेंड कर रहा हूँ। One of the best value for money phone जो आप ट्राई कर सकते हैं, मोटो एज 40। देखिए ये सुपर हार्डकोर गेमर्स का फ़ोन तो नहीं है, लेकिन इसमें आप लॉन्ग गेमिंग भी आसानी से कर सकते हैं। फ़ोन स्लिम है, लाइट वेट है, आई पी सिक्सटी एट है, फास्ट चार्जिंग है, बेटर रिफ्रेश रेट मिलता है। तो ये फ़ोन आपको आधे से एक घंटे की मॉडरेट गेमिंग बड़े आसानी से करने को दे सकता है। तो आप ये फ़ोन भी ट्राई कर सकते हैं अगर आपको एक सीधे seriously slimmest light weight phone चाहिए आई पी सिक्सटी एट में फॉर दी बेटर गेमिंग, अच्छा फ़ोन है। अब अगर आप थोड़ी सी प्रो गेमिंग करना चाहते हैं तो आप ट्राई कर सकते हैं guys Poco F five. Even though अब Redmi Note 13 Pro Plus आ रहा है, लेकिन उसके मुकाबले अभी भी Poco F5 ज़्यादा बेटर गेमिंग परफॉर्मेंस ऑफर करता है। बट मैंने ये नोटिस किया है कि अक्टूबर अपडेट के बाद से जो लास्ट अपडेट आया था इसमें थोड़ी सी परफॉर्मेंस की ड्रॉप हुई है। तो अगर आपने अपडेट कर लिया है तो प्लीज़ कमेंट्स में बताइएगा, अपडेट नहीं किया है तो अपडेट मत करिएगा। एंड गाइस फर्दर 30 से पैंतीस हज़ार में सिर्फ एक ही सुपर किंग फोन है जो आप ट्राई करना चाहिए अगर आप गेमिंग ज़्यादा करते हैं, एंड वो है guys iQOO Neo 7 Pro, Snapdragon 8 plus Gen 1, ज़बरदस्त सीपीयू है, अच्छी परफॉर्मेंस आपको देता है। वैसे ये फ़ोन ओवरऑल काफ़ी बढ़िया आईक्यू ने बनाया है, तो आप इसको भी ट्राई कर सकते हैं। वन प्लस का एक फ़ोन है नॉर्ड 3, वो कैजुअल गेमिंग के लिए तो मुझे अच्छा लगे। जब मैं इसमें लॉन्ग गेम प्ले करता हूँ ना, लाइक हाफ एन आवर, एक घंटे के ऊपर, तब थोड़ा सा इसमें फ्रेम ड्रॉप्स मुझे मिलने लगते हैं, जैसे कि हमें वन प्लस नॉर्ड सी थ्री मिला था। दैट्स वाई मैंने इसको प्योर गेमिंग रिकमेंड नहीं किया, जस्ट लाइट वेट गेमिंग के लिए आप इस फ़ोन को ट्राई कर सकते हैं। एंड बहुत से गाइस आपने फ़ोन देखे, हमने आई क्यू इन्फिनिक्स ज़्यादा रिकमेंड किया बिकॉज वो फ़ोन बेटर डिज़ाइन किए गए हैं इस पर्पज़ के लिए। तो ये फ़ोन आप सर्टेनली ट्राई कर सकते हैं। और ये है Nothing Phone 2, Nothing Phone 3 आने वाला है और इस फ़ोन में प्राइस ड्रॉप ऑलरेडी हो चुका है। जो फ़ोन 40 मिलता था वो 35 की रेंज में आ गया है। ये भी स्नैपड्रैगन 8 प्लस जेन है, सॉफ्टवेयर बहुत ही ऑप्टिमाइज है फॉर द गेमिंग, तो आप अच्छी खासी गेमिंग कर सकते हैं। हाई एफ पी एस पे फ़ोन रिलेटिवली कूल भी रहता है बिकॉज ग्लास एंड मेटल है, तो ठंडा ठंडा ज़्यादा रहता है। तो ये फ़ोन भी बहुत ही बेटर ऑप्शन है फॉर द बेटर कैमरा भी है, ये बेटर गेमिंग के लिए फ़ोन सूट करता है। थोड़ा सा प्राइस अप कर लेते हैं तो वन प्लस ऑफ कोर्स कैसे भूल सकते हैं, OnePlus eleven R one of the best mid range flagship में आप इसको अभी भी ट्राई कर सकते हैं। गजब की परफॉर्मेंस देता है, Look, display, fast charging, camera सब कुछ बहुत ही तूफानी है। इलेवन आर भी आप डेफिनेटली अभी भी कंसीडर कर सकते हैं। आईफोन 12 मैंने रिकमेंड नहीं किया था बिकॉज वो तो यूजुअली आपको 40 के नीचे मिल सकता है, लेकिन उसमें ना अब थोड़ी सी लैग मुझे फील होती है। लेकिन आईफोन 13 गाइस अब आपको अंडर 50 बड़े ही आसानी से मिल जाता है। ये लाइक परमानेंट आपको 4950 मिल सकता है। अभी भी बहुत ही स्टेलर परफॉर्मेंस मिलती है आईफोन 13 में, स्पेशली गेमिंग के लिए और लॉन्ग टर्म गेमिंग के लिए ये फ़ोन बहुत ही ज़्यादा कूल फ़ोन है। तो ये फ़ोन आप सर्टेनली अब बाई कर सकते हैं अगर आप छोटी स्क्रीन का एक कॉम्पैक्ट Gaming Phone चाहते हैं। सबसे लेटेस्ट लॉन्च जो हुआ है आईकू 12 बहुत ही सही गेमिंग करता है। वैसे देखिए 50 की रेंज में तो नहीं है, ये आपको बैंक ऑफर लगा के 50 का मिलता है, लेकिन अगर आप बावन तिरपन विदाउट ऑफर के ले सकते हैं, सीरियस ऑफर देता है। वैसे बाय द वे हमने आईकू 11 और 12 को भी डिटेल में कंपैरिजन कर रखा है। आईकू 11 आपको अंडर 50 आएगी, 48, 49 तक आसानी से मिल जाता है। कोई डिफरेंस गेमिंग में नहीं है स्नैपड्रैगन 8 जेन 2 वर्सेस जेन 3 में। अगर आप अलग अलग खेलते हैं, साइड बाय साइड करेंगे थोड़ा सा लगेगा, लेकिन ट्रस्ट मी आईकू 11 अगर आप जस्ट गेमिंग के लिए लेते हैं तो आपको इश्यूज नहीं लगेगी। थोड़ा सा और अदर फीचर्स चाहते हैं लाइक डिस्प्ले, कैमरा वगैरह चाहते हैं तो आपको आईकू 12 पे सर्टेनली जाना चाहिए। सो दैट्स इट गाइस, ये रहे ईयर एंड के बेस्ट 5G phones जो आप बाय कर सकते हैं। स्टे ट्यून, अगले साल हम आपको और बेटर बेटर फ़ोन दिखाते हैं बिकॉज बहुत से फ़ोन्स आ गए हैं और बहुत से आने वाले हैं। Thank you so much, have a great day.